घर से नकारात्मक ऊर्जा, क्लेश, बीमारी, dhanki tangi को हमेशा के लिए दूर कर दो इन छोटे छोटे vastu tips को अपनाकर। नंबर वन, अगर आपकी रसोई वास्तु के अनुसार गलत स्थान पर है तो अग्निकोण यानी अग्निकोण पूर्व दक्षिण के मध्य स्थान को कहते हैं, में लाल बल्ब लगा दें और ध्यान से हर रोज़ सुबह शाम इस बल्ब को ज़रूर जलाएं। ऐसा करने से रसोई का वास्तु दोष दूर होता है और घर में सुख समृद्धि आती है। रसोई घर की ऊर्जा मुख्य स्रोत होता है, इसलिए वास्तु का यह उपाय आपके लिए बहुत काम आएगा। नंबर टू, अगर वायव्य दिशा वायव्य कोण उत्तर और पश्चिम के बीच स्थित होता है में कोई दोष पाया जाता है तो आप इस दिशा में हनुमान जी की तस्वीर लगाएं और हर रोज़ तस्वीर के सामने हनुमान चालीसा का पाठ करें। इसके साथ ताज़े फलों का गुलदस्ता या फिर एक्वेरियम भी रख सकते हैं। नंबर थ्री, अगर घर के आग्नेय कोण में दोष पाया जाता है तो इस दिशा में आप गणेश जी की मूर्ति या तस्वीर लगा सकते हैं। साथ ही आप इस दिशा में मनी प्लांट का पौधा भी लगा सकते हैं। ऐसा करने से घर में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती है और पारिवारिक सदस्यों के बीच प्रेम भाव बना रहता है। इस दिशा में आप शुक्र यंत्र की स्थापना भी कर सकते हैं। नंबर फोर, vastushastra के अनुसार घर का उत्तर पूर्वी कोना, जिसे ईशान कोण भी कहा जाता है, उसको एक्टिव करना चाहिए। इसके लिए आप उड़ते हुए पक्षियों की तस्वीर, नदियों या उगते हुए सूरज की तस्वीर लगा लगाना शुभ फल देता है। vastushastra के अनुसार हमेशा ध्यान रखें कि ईशान कोण हमेशा साफ सुथरा रहे। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बना रहता है और नकारात्मक ऊर्जा कम होती है। नंबर फाइव, vastushastra के अनुसार घर पर झूले का उपयोग करने पर घर पर फैला अशुभ शक्तियां दूर हो जाती हैं। वास्तु के अनुसार घर के उत्तरी हिस्से में झूलना लगाना शुभ साबित होता है। अगर ये नुस्खे आपको पसंद आए हों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी इसका लाभ उठा सके। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।